सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। एक है रेडमी का Note 9 Pro जो आपको मिलता है तेरह हज़ार का, दूसरी तरफ है रेडमी का 9 Power जो अभी हाल ही में लॉन्च हो गया ग्यारह हज़ार का। तो दोनों में दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं Note 9 Pro के साथ आपको तेरह हज़ार में क्या-क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें अंदर की तरफ पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल कुछ इस तरीके से। इसके बाद दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। बाकी दोस्तों इसके साथ अच्छी चीज़ ये है कवर भी दिया गया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बढ़िया हैं। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो ये mobile type C cable support करता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। अब इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको फास्ट दिया गया है Note 9 Pro के साथ, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Note 9 Pro के साथ तेरह हज़ार में। बॉक्स के कंटेंट्स देखे जाए तो काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं, बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, चार्जर भी फास्ट है, टाइप सी केबल भी दी गई है। चलिए देखते हैं अगर आप 2000 कम खर्च करते हैं रेडमी के 9 Power पे तो 11000 में इसके साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं इसको, इसमें भी सबसे पहले एक मिनी बॉक्स ही मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिलता है कवर जिसकी क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। मोबाइल दिया गया है रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है वैसी ही डेटा केबल जैसी आपको Note 9 Pro के साथ दी गई है। ये भी एक टाइप सी केबल है, लेंथ और क्वालिटी इसकी भी दोनों बढ़िया है जैसे आपको Note 9 Pro के साथ बहुत अच्छी मिल जाती है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में बिल्कुल उसी तरीके के लुक में चार्जर। अब इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है 18 वाट का और एक साढ़े बाईस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के 9 Power के साथ ग्यारह हज़ार में। दोस्तों देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो दोनों ही मोबाइल्स के साथ बिल्कुल एक जैसे ही दिए गए हैं, लेकिन Redmi 9 Power की कीमत 2000 कम है Note 9 Pro से, तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है रेडमी का 9 Power ही। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो 9 Power के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, तो स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं इसके बैक पैनल पे। डिज़ाइन की क्वालिटी इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है, लेकिन लुक वाइज डिज़ाइन इसके अंदर आपको इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं दिया गया। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के Note 9 Pro के अंदर आपको ग्लास डिज़ाइन दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ, तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो इस मोबाइल की आपको और ज़्यादा प्रीमियम दी गई है, ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी है इसके डिज़ाइन की। इसी के साथ लुक वाइज भी डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा शाइनी मिल जाता है इसका। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पर बहुत अच्छी लग रही है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो 9 Power में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इस मोबाइल के अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। Note 9 Pro के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस आपको रेडमी के Note 9 Pro के अंदर भी काफ़ी बढ़िया दी गई है। कैमरे को लेकर वैसे तो ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं, लेकिन और भी ज़्यादा अच्छा मिल जाता है आपको इन दोनों के अंदर रेडमी का Note 9 Pro। कैमरा इसके अंदर आपको और ज़्यादा अच्छा दिया गया है 9 पावर से। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Note 9 Pro ही ज़्यादा पसंद आया डिज़ाइन को लेकर, क्योंकि क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी है और लुक वाइज भी डिज़ाइन ज़्यादा शाइनी है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो 9 पावर के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है साढ़े छः इंच का। Note 9 Pro के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिल जाता है six point six seven inches का। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर हल्का सा और ज़्यादा बड़ा है Note 9 Pro। बाकी दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है। अब डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर एक्चुअल में कौन सा मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप इसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। होम स्क्रीन पर ही आपको सारी ऐप्स दी गई हैं। अंदर से चलाने में ये दोनों ही मोबाइल्स एक जैसे ही लगते हैं, इस चीज़ के अंदर बड़ा फ़र्क नहीं है दोनों के अंदर। यूज़र इंटरफेस को लेकर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे। बाकी दोस्तों ये आपकी पसंद की बात है कि अंदर से features आपको देखने में दोनों के कैसे लग रहे हैं। अब दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन के अंदर फ़र्क है। 9 पावर के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है जो काफ़ी कॉमन हो गया, लेकिन Note 9 Pro के अंदर आपको पंच होल कैमरा वाला डिज़ाइन मिल जाता है। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में। एजिस बेजल्स अगर आप देखेंगे तो वो आपको दोनों के अंदर लगभग बराबर ही दिए गए हैं। बाकी दोस्तों बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले की क्वालिटी के बारे में, तो दोस्तों कलर्स और ब्राइटनेस वैसे तो दोनों के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं, लेकिन और ज़्यादा बेटर आपको मिल जाता है डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर रेडमी का Note 9 Pro। इसकी डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है, जो कलर्स हैं, वो और ज़्यादा बढ़िया हैं 9 पावर के कंपैरिजन में। थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है ये मोबाइल डिस्प्ले को लेकर। तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले का साइज़, डिज़ाइन और क्वालिटी तीनों चीज़ें और ज़्यादा बेटर दी गई हैं 9 पावर से। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को सिम की ट्रे मिलती है इस तरफ। अच्छी चीज़ ये है दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। साइडों से जो बिल्ड क्वालिटी है दोस्तों वो आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है दोनों मोबाइल्स में Note 9 Pro की ही। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक दिया गया है। हेडफोन जैक Note 9 Pro में नीचे की तरफ मिलता है, 9 पावर के अंदर ऊपर की तरफ है। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स, फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों मोबाइल्स में आपको पावर के बटन के अंदर ही दिया गया है साइड में। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में नॉइस कैंसिलेशन माइक और आईआर ब्लास्टर मिल जाता है, जिससे आपका एमआई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप दोनों मोबाइल से चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों 9 पावर के अंदर आपको ऊपर की तरफ भी एक स्पीकर दिया गया है।
इसकी एक एक्स्ट्रा खूबी है। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉयड का टेन वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज, इस चीज़ में भी दोनों एक जैसे हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो नाइन पावर के अंदर आपको बैटरी दी गई है छः हज़ार एम एच की, Note 9 Pro के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार बीस एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है और भी ज़्यादा बढ़िया मिलता है। नाइन पावर के अंदर कीमत भी दो हज़ार कम है और बैटरी और ज़्यादा अच्छी दी गई है। चार्जर भी वैसे ही फास्ट मिल जाता है, काफ़ी अच्छा। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो नाइन पावर के अंदर आपको दिया गया है Snapdragon six sixty two processor, Note nine Pro के अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया है रेडमी का Note 9 Pro ही। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है इन दोनों मोबाइल्स में। हैंग होने की दिक्कत इसके अंदर आपको कम देखने को मिलेगी हैवी यूज़ के अंदर रेडमी के 9 पावर के कंपैरिजन में, तो प्रोसेसर के अंदर ज़्यादा बढ़िया है Note 9 Pro ही। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस में ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए अगर आपको डिस्प्ले ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो आप Note 9 Pro खरीदिएगा। डिस्प्ले की जो इसकी क्वालिटी है वो ज़्यादा बढ़िया दी गई है इसके अंदर। इसी के साथ डिज़ाइन भी ज़्यादा अच्छा है पंच होल कैमरे वाला। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया चाहिए मोबाइल का तो भी आप Note 9 Pro ही खरीदिएगा। बैक साइड से जो डिज़ाइन है इसका वो क्वालिटी के अंदर भी और लुक वाइज भी बहुत ज़्यादा अच्छा है 9 पावर से। तो अच्छे डिज़ाइन के लिए भी आप Note 9 Pro खरीदिएगा। और दोस्तों अगर आपको कैमरा ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो भी आप Note 9 Pro खरीदिएगा। कैमरा इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, कैमरे को लेकर ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी ज़्यादा, आपके लिए बैटरी ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप रेडमी का 9 पावर खरीदिएगा। कीमत भी कम है 2000 और इसके अंदर आपको बैटरी और ज़्यादा बैटरी ही दी गई है। आखिर में दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा चाहिए तो आप Note 9 Pro खरीदिएगा। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, हैंग होने की दिक्कत इसमें आपको बहुत कम देखने को मिलेगी। प्रोसेसर को लेकर यही मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इन दोनों के अंदर आपको एक खूबी ज़्यादा अच्छी मिलती है 9 पावर में, जो कि है इसकी बैटरी। इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी दी गई है। बाकी चार खूबियाँ हैं Note 9 Pro के अंदर, डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया है, कैमरा ज़्यादा अच्छा है, तीसरा डिस्प्ले अच्छी है, चौथा प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। तो दोस्तों देखा जाए तो क्वालिटी वाइज इन दोनों मोबाइल्स में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। Note 9 Pro काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मैं आपसे यही कहूँगा अगर आप ग्यारह हज़ार में 9 पावर लेने की सोच रहे हैं तो दो हज़ार महंगा Note 9 Pro खरीदिएगा। क्वालिटी वाइज ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों मोबाइल्स में। मुझे भी दोस्तों यही पसंद आया। बाकी अगर आपका बजट ग्यारह हज़ार तक का ही है, आप उससे ऊपर बिल्कुल भी नहीं बढ़ सकते, तो आप 9 पावर भी ले सकते हैं। बाकी मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, चाहे आप थोड़ा रुक के लें, एक दो महीने बाद लें, Note 9 Pro खरीदिएगा इन दोनों में। ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। मुझे भी यही पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।